हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. जी, जैसा कि Balanoglossus का सीरीज चल रहा है और हम B.Sc 2nd year का पेपर, B.Sc 2nd year का फर्स्ट पेपर पढ़ा रहे हैं। जी सॉरी, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, कोई नहीं, चलते हैं टॉपिक की तरफ। जो हम सीरीज अपना निकाले हैं पूरा बीएससी के लिए, इसमें आप लोगों ने अभी स्टडी किया जो Balanoglossus के हैबिट हैबिटेट को आपने पढ़ लिया है, क्लासिफिकेशन पढ़ लिया है, यानी क्लासिफिकेशन को ही सिस्टमेटिक पोजीशन कहते हैं। और बच्चे एक प्रॉब्लम हमको दिख रही है, मतलब ये प्रॉब्लम हमारे तरफ से है कि आप लोग ऐसा कर रहे हो, पूरा वीडियो लग रहा है बच्चे देख नहीं रहे हैं। भाई एक चीज़ याद रखिए कि अगर आप पूरा देखेंगे तो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा बेटा, और then उसके बाद आपके पास अच्छे खासे नोट्स बनेंगे। हम सारे नोट्स प्रोवाइड कर रहे हैं, इसी वजह से हम डेली आपके वीडियो के लिए इतना मेहनत कर रहे हैं। वीडियो बनाने के लिए हम कंटेंट को पहले लिख रहे हैं, वो सारे मैटर तैयार कर रहे हैं कि बच्चों को क्या देना चाहिए जो परफेक्ट हो और शॉर्ट में उनको समझ में भी आ जाए और जो बीएससी के लिए यूजफुल हो। सो प्लीज़ आप पूरा देखा करिए, जिससे ये ना हो कि आपके पास नोट्स कभी कम पड़ जाए। हमने बात किया कि Balanoglossus की जो अगली सीरीज चल रही है, इसमें अब हमको पढ़ना है next point, external morphology of Balanoglossus, या फिर कभी-कभी इसी चीज़ को पूछ देता है स्ट्रक्चर ऑफ Balanoglossus. तो बच्चे एग्जाम में कंफ्यूज हो जाते हैं कि स्ट्रक्चर ऑफ Balanoglossus तो हमने पढ़ा ही नहीं, सर ने पढ़ाया ही नहीं। अरे आपने पढ़ा नहीं, ऐसा नहीं है, ये external Morphology ही है। जैसे अगर बात की जाए ओनली फॉर external Morphology, तो आप ये कह सकते हैं कि external Morphology जो Balanoglossus की है, यहाँ पे क्या होता है कि अपेंडेजेस, ये the body of Balanoglossus externally appendages and external skeleton is absent. तो ये एक लाइन आप external Morphology में जोड़ सकते हो। And the external morphology are given below या डिस्क्राइब बिलो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें हम स्टडी क्या करते हैं, जैसे किसी भी एनिमल की हमने बोला ना, अगर हमारी बात की जाए, भाई हम तो स्मार्ट हैं, ठीक है अपनी जगह, लेकिन अगर यहाँ पे बात कर रहे हैं उसके पहले हम अपनी बात कर लेते हैं, हम कैसे दिखलाई दे रहे हैं। हाँ मानते हैं बच्चे सभी कहेंगे कि सर बड़े स्मार्ट हैं, हाँ है, ये बाल ब्राउन हो गया, चेहरा गोरा हो गया, कद छोटा मोटा जो भी है, मोटे पतले, तो ये आपने हमारे शेप साइज कलर को बताया। हमारी जो शेप है वो गोल मटोल कहेंगे बच्चे, तो बहुत यही कहते हैं। और हाइट क्या कहेंगे कि लेंथ के हिसाब से अगर साइज की बात की जाएगी तो साइज, अ, पाँच फुट समथिंग इंच यही कहेंगे, या छः फुट तो हम कह नहीं सकते क्योंकि उतने लंबे हैं नहीं। तो जितने फीट में हम बात कर रहे हैं अपने लेंथ की बात कर रहे हैं। Then अगर कलर की बात करें तो हमारे कलर कैसी है, प्योर वाइट, बाल ब्राउन, तो ये सारी चीज़ें जैसे होता है वैसे ही इस एनिमल की अगर हम बात कर लें तो ये कैसा दिखलाई देता है, गोरा चिकना स्मार्ट ये भी है, लेकिन है क्या चीज़ वही हमको बस बात करनी है। एकदम क्लियर है यार, सारी टॉपिक एकदम ईजी है अगर मन से पढ़ाई करो। यहाँ शेप की बात होती है, Balanoglossus कैसा, सिंपली यार जो घर में वो होता है बेलन, बेलन की तरह देख रहे हो ना, तो आप ये कह सकते हो सिलेंड्रिकल होता है, सिलेंड्रिकल है, थोड़ा स्ट्रेट टाइप का है, ट्यूब लाइक भी है। तो ये सारी चीज़ें इसकी जो शेप होती है उसमें हम बात कर लेंगे। The body of Balanoglossus is soft, चिकना है, मैराइन वाटर में पाया जाता है, पानी में पाए जाने वाले लगभग सॉफ्ट ही होंगे। ये हो गया सॉफ्ट। देन आता है एलांगेटेड, सॉरी देन आता है एलांगेटेड, भाई ये एकदम सीधे दिख रहा है ना, लंबा सा। फिर वर्म लाइक, अच्छा खासा जानते हो, कीड़े नुमा। क्यों कीड़े नुमा, बात ये देखो पॉइंट की है। वर्म लाइक हम निकलने वाले थे, अच्छा हुआ याद आ गया। हमने ये बोला था कि हेमिकार्डेट को सिलेबस में जब आप पढ़ोगे अच्छे से, इंटर वाले सिलेबस में, तो वहाँ क्या ये मिलता है, ये सीधे चला जाता है इनवर्टिब्रेट में, और यहाँ पे हमको वर्टिब्रेट में पढ़ना है। लेकिन एक बात बता दें कि इनकी कुछ कैरेक्टर ऐसी होती है, जैसे नोटोकार्ड वाला क्लियर नहीं था, जो हेमी है, हेमी कार्डेट में इसी वजह से रखा गया क्योंकि हेमी का मतलब ही होता है हाफ, हेमी का मतलब ही होता है हाफ, तो हाफ इसका कैरेक्टर वर्टिब्रेट का है, हाफ कैरेक्टर इनवर्टिब्रेट का है, इसलिए इसको हेमी कार्डेट कहा गया। अब यहाँ पे देखना, ये वर्म लाइक कीड़े नुमा, तो ये वर्म लाइक तो सभी इधर की तरफ आ जाते हैं ना इनवर्टिब्रेट में, तो वही कैरेक्टर, लेकिन बाकी कैरेक्टर जो शो करते हैं ये वर्टिब्रेट की तरह शो करने लगते हैं। बॉडी कैसी है, सिलेंड्रिकल है, वर्म लाइक है, elongated, soft and bilaterally symmetrical. Bilaterally ऐसे हमको काटना पसंद नहीं है, हमको मत काटिए। ये चीज़ें अगर कोई भी है उसको हम बायलेटरली दो भागों में अगर डिवाइड कर दे रहे हैं तो यहाँ पे हमको सिमेट्री समझ में आ जाती है कि इसकी बॉडी कैसी है, बायलेटरली सिमेट्रिकल है। देन बात करते हैं साइज की। The size of Balanoglossus is measures ten to fifteen, ten to fifty centimetre in length. जो बॉडी होता है किसका, Balanoglossus की, जो हम साइज की बात करते हैं इसकी साइज कितनी होती है, तो 10 से 50 सेंटीमीटर लेंथ में होती है। देन बात करते हैं अकॉर्डिंग टू स्पेसीज। भाई स्पेसीज अगर इसमें, अब हमने अपनी बात कर ली, बहुत सारे आप ह्यूमन बीइंग को ही देख लें, बहुत सारे कुछ क्या होते हैं लंबे होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, तो स्पेसीज के अकॉर्डिंग वरीज करता है। यहाँ पे हम बात करेंगे इनकी according to species, the length of Balanoglossus gigas, जो Balanoglossus गिगास है इसकी बात की गई थी, कुछ साइंटिस्टों ने बात किया था अकॉर्डिंग टू सवाया 1951 में इन्होंने बात किया था, जो इसकी लेंथ बताई वो कितनी थी, 1.5 metre, 1.5 metre. Then according to Spengel 1893 में इन्होंने इसके बारे में बताया कितना, 2.5 मीटर।
देन बात आती है किसकी, Balanoglossus के कलर की। तो हमने बता दी जैसे हमारी कलर वाइट है तो इसकी भी तो कोई कलर होगी। यहाँ कलर कैसे होते हैं, the colour of Balanoglossus is bright drab, यानी थोड़ा चमकीला या धुंधला आप कह सकते हैं, रेडिश और ऑरेंज, और टिंट होते हैं, रेडिश और ऑरेंज टिंट। ये चितके आप देख रहे हैं ना, तो इनके बॉडी पे ये चितके भी पाए जाते हैं, ठीक है, या धब्बे आप कह सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा और अच्छे से समझ में आया होगा। सो प्लीज़ आप लोग इसे अच्छे से पढ़ें और इसका नोट्स ज़रूर बना लें, जिससे हम जो ही ये यूनिट कंप्लीट होगी, इसका अगर सीरीज टेस्ट का लेंगे तो टेस्ट, नहीं हम पेपर सॉल्व कराएंगे तो आपको प्रॉब्लम ना हो। आपके हाथों में ये इसका नोट्स होना चाहिए। और अभी हम कंटिन्यू हर वीडियो को एक एक दिन करके अपलोड कर रहे हैं, सो आप लोग बने रहें और जितना शेयर कर सकते हैं शेयर करिए। हाँ, एक चीज़ और, आप ज़रा इसमें ध्यान दीजिएगा कि जो ये Balanoglossus है, हमने तो ये बता दिया इसका शेप, साइज, कलर, लेकिन अगर बात की जाएगी यहाँ पे जो external Morphology है तो इसका डायग्राम भी आपको ड्रा करना होगा। तो आप डायग्राम बना लेंगे, देन इसके बॉडी के डिवीजन के बारे में हम नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे या डिस्कस करेंगे। हमको एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट में ज़रूर दें कि ये Balanoglossus की हैबिटेट क्या है और ये कैसे रहता है, वहाँ पे कैसे रहता है, जहाँ भी ये पाया जाता है ये कैसे रहता है और कहाँ पाया जाता है। मतलब वो देश का नाम मत बताइए, ये कहाँ पाया जाता है ये आपको बताना है, ठीक है। Thank you for watching my video.